हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइव डेंजर जोन के बारे में, जहां पे एक सीट पे सबसे ज्यादा कंपटीशन है। इसको लेकर आप में से बहुत से बच्चों ने मुझसे रिक्वेस्ट करी थी कि सर इसको लेकर वीडियो बनाइए, तो आज इसी वीडियो को लेकर आपके समक्ष में हम प्रस्तुत हुए हैं। यहाँ पे हम जानेंगे आपके टॉप फाइव जोन कौन से हैं। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपको नीचे कमेंट बॉक्स में सभी को लिख देना है कि आपने किस जोन से फॉर्म अप्लाई किया है और आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और आइए स्टार्ट कर लेते हैं, एक एक चीज को विस्तार से जान लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पांच जोन कौन से हैं जहां पे कंपटीशन सबसे ज्यादा रहेगा। तो पहला जोन यहाँ पे हम इलाहाबाद देखेंगे और इसके बारे में विस्तार से जानकारी भी लेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमने इलाहाबाद को पहले स्थान पर रखा है। इसकी वजह है कि यहाँ पे कंपटीशन जो है वो सबसे ज्यादा है। टोटल फॉर्म कितने अप्लाई हुए हैं? नौ लाख ग्यारह हजार बयासी फॉर्म अप्लाई हुए हैं यहाँ पे। वैकेंसी की बात करेंगे, टोटल वैकेंसी चार हजार सात सौ तीस है और पर सीट पे जो कंपटीशन है वो एक सौ बानवे है, यानी एक सीट के लिए एक सौ बानवे बच्चों को फाइट करना है। ये इलाहाबाद की स्थिति है। आगे बढ़ते हैं तो आपका जो दूसरा डेंजर जोन है वो आपका कौन सा है? वो आपका जयपुर है। इसके बारे में जान लिया जाए तो यहाँ से टोटल फॉर्म जो अप्लाई हुए हैं वो नौ लाख इकसठ हजार सत्ताईस हुए हैं। यहाँ पे टोटल वैकेंसी पांच हजार दो सौ उनचास है। पर सीट पे कंपटीशन एक सौ तिरासी, यानी एक सीट के लिए कितने बच्चे फाइट करेंगे? वन एटी थ्री। अगला जो आपका खतरनाक जोन है वो आपका बिलासपुर है। कौन सा है? बिलासपुर। यहाँ पे टोटल फॉर्म कितने पड़े हैं? दो लाख तिरासी हजार दो सौ इक्कीस। टोटल वैकेंसी कितनी है? एक हजार छह सौ चौसठ। पर सीट पे कंपटीशन कितना है? एक सौ सत्तर। एक सीट के लिए एक सौ सत्तर बच्चों को फाइट करना है। आगे बढ़ेंगे, हमारा जो अगला जोन है वो आपका हाजीपुर है। यहाँ से टोटल फॉर्म कितने पड़े? पांच लाख तिहत्तर हजार तीन सौ चालीस। वैकेंसी कितनी है? तीन हजार पांच सौ तिरसठ। पर सीट पे कंपटीशन कितना है? एक सौ इकसठ, यानी कि यहाँ पे एक सीट के लिए एक सौ इकसठ स्टूडेंट फाइट करने वाले हैं। अगला जोन है गोरखपुर। गोरखपुर की बात करेंगे, यहाँ पे टोटल सीट कितनी है, टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं? छह लाख बीस हजार आठ सौ पच्चीस। वैकेंसी कितनी है? चार हजार दो। पर सीट पे कंपटीशन कैसा है? एक सौ पचपन, यानी एक सीट के लिए एक सौ पचपन बच्चों को फाइट करना है। तो ये आपके टॉप फाइव जोन है जहां पे कंपटीशन सबसे ज्यादा है। कितने फॉर्म अप्लाई किए गए हैं, कितनी सीटें हैं, हमने हर चीज आपको विस्तार से बताई है। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर करें और ऐसे ही और जानकारी के लिए हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।